नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन तुमारा स्टेट बूर्ड मैथेमेटिक्स, चप्ट नॉमबर वन, जोमेट्रिकल कंस्ट्रक्शन, इसमें अभी प्रैक्टिस सेट त्री तक क्वेशन हो चुके हैं, अब प्रैक्टिस सेट फूर के लिए पॉइंट है देखे, टू कंस्ट् आए देखे, A, B, C, दो एंगल, B, C, अगर यह सपोस्ट, 40 डिगरी का है, और 30 डिगरी का है, तो इन दो एंगल के बीच में, जो इंक्लुडिडे साइड होगी, B, C, बीएंगल, C एंगल, तो साइड इंक्लूडडे बीशी होगी, अगर सपोस्ट ये 6 सेंटिमेटर है, त करो यहां पिए एंगल 40 डीगरी का तो यहां प्रोक्र को राइट एंड साड से 40 मेंज़र करो आप यहां पे दीखिये सिची को ओने के बाद लिप्ट स्बीए भीडिफ यहां से 30 डीगरी आमिए काउंट करना है और यहां पे रिया और यहां पे एक रिदोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट यहां में लिखना है तो अभी हमें प्रैक्टिस इट फूर में हम क्वेशन देखेंगे तो उससे पहले आप से भी कॉन रोद है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर क लो तो उसमें कुशन नमर वन इन ट्रेंगल से टी लिंफ एटी जिक्स पॉइंट फॉर मिजर पैंगल एफ फूटिफई मिजर पैंगल टी बन अंडिड फई डिग्री तो अब हम यहां पे एक डिफ डिग्राम करनी है तो जो दो एंगल से यहां पे दिए गए हैं इन दो एंगल को हमें बेस में लिखना है एंगल ए और एंगल टी तो यहां पर यहां पर टी पॉइंट आएगा 80 यहां पर पॉइंट यस एंगल ए है 45 डिग्री और एंगल टी जो है वह है 105 डिग्री और एटी की लिंथ जो है वह 6.4 cm 6.4 cm तो हमने अभी रव डिग्राम ड्रॉक करिए नेक्स्ट हम कंस्ट्रक्शन अभी करेंगे सबसे पहला हमें 86.4 से ड्रॉ करने है 6.4 तो 6 के आगे 1 2 3 4 5 के पहले जो लाइन है वहां तक और 0 यहां जो इन करें 0 से 6.4 तक अब यह जो प्वाइंट होगा वह यहां पर ट में इस और बंगे 645 तो पहले कोई dyspative और रसकती हैं कोई भी हम बाद में土 कर सकते हैं 45 डिग्री का एंगल हम यहां ड्रो करें तो देखिए निचे की जो लाइन है वो completely match होने चाहिए यहां पर तो यह होगी completely match अब 45 डिग्री करें चाहिए इस पॉइंट के नीचे की लाइन right hand side में तो रहां रेच रेट side का 0,0 से लेकर 45 45 यहां पर होगा तो यहां पर जो पॉइंट है उसको यहां पर mark करिए 5.45 का और इन दोनों का में यह पॉइंट को और इस पॉइंट को match करना है और इस लाइन को थोड़ा extend करना है आगे तक फिर उसके बाद यहां पर extend करिए तो यहां जो एंगल है वो 105 डिगरी का है तो 105 डिगरी दिखिए 105 अब देखिए इसको हमें match करना है नीची की लाइन से match कर लिया है भी तो इस point के नीचे है देखिए 0 कहा है मतलब नीचे की लाइन लेट साइड में है तो लेट साइड का 0 कहा है यहां है तो यहां 0 से लेकर 105 डिगरी तक 105, 80, 90, 100 और 105 यहां पर आएगा तो यह मुझे लगी रहता है यह बाहर चला जाएगा तो अभी देखिए 100 पॉइंट यहां है तो 105 पॉइंट से आगे 105 यहां का लेना है क्योंकि हमने काउंट किया है यहां से तो जो पॉइंट आ गया उसे और इसे हमें जोइन करना है एक्स्टेंट करके तो देखिए अभी यहां इन दोनों का जो इंट्रसेक्शन पॉइंट है वो इससे बाहर चला जा रहा है तो हम से ऐसे डॉक कर सकते हैं देखिए इसको भी एक्टेंट करना है और इस लाइन को भी एक्टेंट करना है यहां से एक्टेंट करिए यहां से एक्टेंट करिए जो इन दोनों का इंट्रसेक्शन पॉइंट है उसे हमें लिखना है यस पॉइंट और यह जो लेंथ है और इन दोनों की लेंद हमें नहीं मालूम, लेकिन एंगल ए और एंगल T और यह 6.4 हमें पता है, तो आपको अभी पता ज़ल गया होगा कि कैसे हमें यहां पर कंस्रक्शन करना है, तो ए पॉयंट जो है वो 45 डिग्री का है, और जो T पॉयंट है 105 डिग्री का, तो यहांपका एं 3 और 4 सेम इसी टाइप के हैं तो उन कुर्शन में हम रॉफ डाइग्राम जो है वह अभी ड्रा करेंगे तो यहां पर रॉफ डाइग्राम ट्रेंगल और पी यहां पर दिया गया है तो यहां पर यहां पर 70 डिग्री का पी एंगल 40 डिग्री का यहां पी लेंथ 5.2 सेंटिमेटर तो सबसे पहली एंपी हमें डॉफ करना है फिर यहां पर 70 डिग्री का एंगल ऐसे आ सकता है और यहां पर 40 डिग्री का एंगल 40 डिग्री का एंगल यह है दोनों का इंटर्सेक्शन पाइंट लिखो दोनों के मेजरमेंट लिखो एंपी और यह नाम लिखो कंस्रक्शन एगल इफ 65 मिजरेव आगल इफ इप इफ और जी यहाँ पर दीगें है िफ जी यहाँ यहाँ यही की इजी धियाग이다 फक्तिल्धीbat भेट यहाँ प मसं में नहीं पता स्कॉ यह आ ere का ओ इंगीक्थ आ यहाँ प्तेंग आ कि عटेंछ q अब triangle के तीनो angle में सित दो angle हमें पता हैं. तो third angle हम draw कर सकते हैं. तो इसलिए हमें यहाँ पर एक process लिखने हैं. int angle EFG, int angle EFG, लिखना है angle EF plus angle E plus angle G is equal to 180 degree. इसे एक नाम है angle sum property of a triangle, of a triangle triangle के angle से हम property है जिसमें 3 angle की addition triangle के 3 angle की addition 180 degree होते है तो angle EF 65 है तो यहां पे लिखे 65 E हमें नहीं पता है plus angle Z हमें पता है 45 degree is equal to 180 degree है अभी इन दुने के addition करिए तो 60 plus 40 100 5 plus 5 10 110 तो angle E is equal to 180 minus 110 degree तो E is equal to आगया है 70 degree मतलब E angle होगा 70 degree तो EF हमें easy पहले draw करनी है 6 cm E पे 70 degree का angle लेना है फिर G पे 45 degree का angle लेना है और triangle जो है वो construct करना है तो यहां से यहां तक जो part है इस question में तोड़ा अलग है तो मुझे लगता है कि आप अभी इसके आगे solve कर सकते हैं यह करिए फिर triangle draw करिए triangle में easy draw करिए फिर यहां पे 70 degree degree angle फिर यहां पे 45 degree angle और draw करिए question number 4 में देखे in triangle x y z length of x y 7.3 cm measurement of x 34 and measurement of y 95 degree तो हम यहां पे rub diagram draw करेंगे x y z अब जो length दी गई है x y तो x y 7.3 यहां पे लिखे 7.3 x और y x point पे angle दिया गया है 34 degree और y point पे angle दिया गया है 95 degree तो यहां पे हम आसाने से draw कर सकते हैं पहले 7.3 cm x y line draw करिए line segment x point पे 34 degree ऐसे आ सकता है 95 degree 90 angle यहां पे होगा तो 95 ऐसे आ सकता है तो यह ट्रे अंगल x y और यहां पे जेड तर्टी फोर 95 degree अंगल लिखे आसर हमें मिल जाएगा तो ठीक हैं दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद हुआ झाप झाप झाप